ओम शांति। आज 14 मई 2023 है। आज की साकार मुरली बाबा की बहुत सारी शिक्षाओं से भरी हुई। आज बाबा ने हमें मैंपन मिटाने के लिए, मेरापन मिटाने के लिए कहा। साथ ही साथ बेहद के वैराग्य को धारण करने के लिए बाबा ने आज हमें इशारा दिया कि वर्तमान समय बाबा हमें बेहद का वैरागी बनाना चाहते हैं। तो इस पूरी अव्यक्त मुरली में जो हमने आज बातें सुनी हैं, वही बातें आज बाबा अव्यक्त इशारों में भी हम आत्माओं से कह रहे हैं। सुनते हैं आज के बाबा के Avyakt Ishare. वर्तमान समय के प्रमाण, अभी अपनी सेवा व सेवा स्थानों की दिनचर्या बेहद के वैराग्य वृत्ति की बनाओ। अभी आराम की दिनचर्या मिक्स हो गई है। ये अलबेलेपन शरीर के छोटी-छोटी बीमारियों के भी बहाने बनाता है। सेवा का उमंग बीमारी को भी मर्ज कर देता है। तो वर्तमान समय के हिसाब से जो बाबा ने बेहद की वृत्ति के वायुमंडल बनाने की बात कही है, तो बेहद की वैराग्य वृत्ति किसको कहते हैं? बेहद की वैराग्य वृत्ति का मतलब बेहद दुनिया से वैराग्य नहीं है, लेकिन सर्व हदों से वैराग्य, ये है बेहद की वैराग्य वृत्ति। छोटी-छोटी हदें जो हम आत्माओं को बांधती हैं, और ये छोटी-छोटी हदें बेहद की है, यानी कि अनेक हैं, इनका विस्तार बहुत है। तो हम जब इन सारी हदों से पार हो जाएंगे, वही बेहद की वैराग्य वृत्ति, यानी कि बेहद में स्थित होना और हदों से वैराग्य। और सबसे पहली हद है मेरापन। जब हम मैं कहते हैं, मेरा कहते हैं, तो ज़रूर मेरा कह रहे हैं तो किसी चीज़ को तेरा भी समझ रहे होंगे, पराया भी समझ रहे होंगे। ये मेरे और तेरे का भान सर्व के प्रति हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी की भावना जागृत नहीं करता। जो मेरा है बस मैं उसी के लिए रिस्पॉन्सिबल हूँ, भले वो मेरा सेवा केंद्र हो, वो मेरी सेवा हो, वो मेरा अपना शरीर हो आदि। लेकिन आज बाबा ने कहा कि ये मेरापन, ये हद हमारे अंदर आलस्य लेके आती है। मुरली में भी बाबा ने कहा व्यर्थ आता है। अगर बेहद की वैराग्य वृत्ति नहीं है तो युद्ध चलता रहता है, क्योंकि जैसे ही हमने मेरे को संपन्न किया, बाकी समय हमारा किसके लिए रहा? तो उस खाली समय में माया प्रवेश करती है, आलस से अलबेलापन आता है, आराम की दिनचर्या हो जाती है। जब किसी भी चीज़ को मेरा नहीं समझेंगे और हर चीज़ को अपनी जिम्मेवारी समझेंगे, तब ये बेहद की वैराग्य वृत्ति सेवा में उमंग दिलाएगी। और जितना ज़्यादा हम संकल्पों से बेहद की रिस्पॉन्सिबिलिटी वाले होंगे, बेहद की सेवा वाले होंगे, तब शरीर की व्याधि, छोटी मोटी बीमारियां जो हमें कहीं ना कहीं माया का सहारा दे देती है, वो सारी की सारी बुद्धि से हम उनसे किनारा कर लेंगे और धीरे धीरे प्रकृति जीत भी हम बनते जाएंगे। ओम शांति।